नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो latest News में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली का जितने भी स्टूडेंट है bteup के scrutiny और रिवोल्यूशन के Result का इंतजार कर रहे हैं, तो फाइनली उन सभी छात्रों के लिए आज की डेट में एक ऑफिशियल अपडेट है जो गाइस आपको एकदम से सेटिस्फाई कर देगा कि आपका जो Result है इतने तारीख तक आ जाएगा। एंड गाइस मैं आपको बता दूं कि ओडी सेम का एग्जाम हंड्रेड परसेंटेज कैंसिल होने वाला है। तो गाइस क्या है अपडेट, प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना क्योंकि ये अपडेट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे हिंदुस्तान न्यूज़ की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट है। इस अपडेट में गाइस आपको बताया जा रहा है कि Result में फंसी है स्कॉलरशिप एंड बैक फॉर्म भी अटके। गाइस यहाँ पे क्या है कि Result में फंसी है स्कॉलरशिप एंड बैक फॉर्म भी अटके। एंड जब हम इसके आर्टिकल में आते हैं तो यहाँ पे आपको साफ साफ बताया जा रहा है, यहाँ पे देख पाएंगे आप सब कि बीएड प्रथम वर्ष के हजारों विद्यार्थी को स्कॉलरशिप पर परिणाम नहीं आने से संकट मंडराने लगे हैं। एंड 10 दिसंबर स्कॉलरशिप फॉर्म का अंतिम तिथि है और चौधरी चरण सिंह बीबी में से संबंध कॉलेजों में फिलहाल प्रैक्टिकल चल रहे हैं। एंड परेशान छात्रों ने 2 दिसंबर तक परिणाम घोषित करने की मांग की है। एंड छात्रों के अनुसार जिनके प्रैक्टिकल हो चुके हैं उनके परिणाम जारी किए जाएं। एंड बैक पेपर परीक्षा फॉर्म में फॉर्म के लिए गाइस यहाँ पे देख पाएंगे ना, बैक पेपर परीक्षा फॉर्म के लिए छह जिलों के छात्र छात्रा परेशान हैं, वेबसाइट पर ये फॉर्म नहीं खुल रहे हैं। तो गाइस मतलब कि यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट हैं कि उनका देखिए क्या है कि 10 तारीख तक आपका स्कॉलरशिप का लास्ट डेट है। अगर 10 तारीख के पहले अगर बैक पेपर का Result नहीं आता है तो यहाँ पे क्या है कि उनका जो पोर्टल है उसको मतलब वो जितने भी छात्रों को बैक लगा है वो छात्रवृत्ति के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे और इसका जिम्मेदार कौन होगा, इसके जिम्मेदार संस्था होगी। तो ऐसे में मोस्टली चांस है कि आपका जो Result है दिसंबर महीने के पहले हफ्ते से पहले, मतलब गाइस कि आपका कल की डेट में आपका जो Result है वो आ सकता है। एंड यहाँ पे आप देख पाएंगे मुस्तफ़ा सर भी एक लेटेस्ट अपडेट है, ये बोल रहे हैं कि पॉलिटेक्निक के छात्रों के लिए सूचना है कि 3 दिसंबर को Result आना है, किसी वजह से 3 को नहीं आया तो 5 दिसंबर को परिणाम आएंगे। एंड सुझाव अच्छी शॉपिंग के लिए अपने पास के माँ लखनऊ के। एंड जो गाइस यहाँ बोल रहे हैं इनकी बातें मतलब कि जो और, और चीज़ें बातें यहाँ पे हैं, तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि आपका 3 से 5 के बीच में आपका जो Result है वो scrutiny reevaluation का वो आ जाएगा। लेकिन गाइस अगर मेरी माने तो आपका जो Result है वो आपका 1 से लेकर 5 के बीच में आना तय है। आपका 1 तारीख के भी आ सकता है, 2 तारीख का आ जाएगा, क्योंकि गाइस आपके पास अगर एक अगर 1 तारीख को Result आता है तो आपके पास 9 दिनों का टाइम बचा रहेगा स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने के लिए, जितने भी छात्र 1st year 2nd year में हैं। तो ऐसे में आपका जो Result है आपको गाइस तय है कि ये बहुत ही जल्दी आने वाला है। इसीलिए मैं आपको डेली बोल रहा हूँ कि आप सब लगातार चेक करते रहें, आपका जो Result है वो किसी भी वक्त जारी कर सकता है बी टू इस bteup, इसके लिए कोई भी नोटिस जारी नहीं करेगा। तो आपको आपका Result check करने के लिए गूगल पे सर्च करना है boards exam dot एंड बहुत से ऐसे छात्र हैं जिनके Result लगातार अपडेट हो रहे हैं, तो आप सब लगातार अपने Result को check करते रहें। गाइस गाइस शायद आपका भी Result अपडेट हो हो गया हो, तो यहाँ पे आप boards exam dot com search करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके आप सबको मैं सारा प्रोसेस बता देता हूँ ताकि आप सब अपने Result को check कर पाएँ। गाइस अगर आपका Result अपडेट हो रहा है तो आप सब कमेंट करके बता देना, क्योंकि बहुत गाइस बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनके Result में अपडेट आ चुके हैं, चेंजेस आ चुके हैं। तो यहाँ पे आपको सर्च क्लिक करना होगा bteup scrutiny reevaluation result पे। यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने इस प्रकार से इंटर पेज आएंगे, आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद गाइस आप यहाँ पे देख पाएंगे आपका Result वाला यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके आप सब ईजिली अपने Result को check कर पाएंगे। तो लगातार यहाँ पे गाइस आप सब यहाँ पे विजिट करते रहें और गाइस एक बार से आप जरूर से यहाँ पे ट्राई करके अपना Result check करना कि आपका Result अपडेट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। एंड आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट कर देना ताकि मैं आपकी पूरी हेल्प कर सकूँ। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.